पीम किसान योजना की पंदरवी किस्त का इंतजार कर रहे किसानों के खाते में आज पीम मोदी किस्त के पैसे ट्रांसफर करेंगे ये दो हजार रुपे हर चार महीने में भेज़ जाते हैं 27 जुलाई 2023 को पीम किसान योजना की चौदवी किस्त पीम मोदी ने राजिस्तान के नागौर से जारी की थी अब आपको बटा दी कि वैसे किसान जिनका अकाउंट अलग-अलग पोटल से लिंक नहीं हुआ है भूलेक वरिफिकेशन और आधार सीरिंग नहीं हुई है वैसे किसानों को पंदरवी किस्त नहीं भेजी जाएगी इसके लाबा ऐसे किसान जिनोंने EKYC नहीं करवाया उन्हें फिर से पंदरवी किस्ते बंचित रहना पड़ सकता है अगर आपने अब तक EKYC नहीं कराया है तो आगे आपको प्रोसेस बताते हैं कि आप कैसे अपना EKYC करवा सकते हैं EKYC करवाने के लिए सबसे पहले आप PM किसान की अधिकारिक वेबसाइट पर जाएं इसके बाद स्क्रीन में वाए और आपको EKYC का आप्शन दिखाई देगा उस पर प्लिक कर दें इसके बाद आपको अपना आधार नमबर डालना होगा और बागी की प्रोखलिया पूरी करनी होगी एक बार OTP वेरिफाई हो जाएगा उसके बाद आपका EKYC भी पूरा हो जाएगा